Hey guys, welcome to Apna Campus. मैं हूं pushpendra yadav. तो यार ignou में जनवरी दो हज़ार बाईस सेशन का जो एडमिशन है वो स्टार्ट हो गया है। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आपको इसका application form कैसे फिल करना है, जब आप इसका फॉर्म फिल कर रहे हो उसमें किन किन बातों का ध्यान रखना है, डिटेल्स कैसे एंटर करना है, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रिक्वायर्ड होंगे, उसे अपलोड कैसे करना है, पेमेंट कैसे करना है, ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में मैं आपको प्रैक्टिकली स्टेप बाय स्टेप करके बताने वाला हूँ। तो ये वीडियो कंप्लीट देखना ताकि सब कुछ आपको समझ में आ जाए और जब आप अपना फॉर्म फिल कर रहे हो उसमें आप कोई गलती ना करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं फॉर्म कैसे फिल करना है। तो यार फॉर्म को फिल करने के लिए सबसे पहले आपको आना होगा ignou की ऑफिशियल Website पे। इस Website का लिंक मैंने आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। जब आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा जो आपको अभी स्क्रीन पर दिख रहा है। अब यहाँ पे आने के बाद देखिए, सबसे पहले तो आपको पेज को थोड़ा नीचे करना है और नीचे करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा कॉमन प्रोस्पेक्टस, ये लिखा हुआ दिख रहा है। इस पर क्लिक करेंगे, एक पी डी एफ डाउनलोड हो जाएगी। इसको पढ़ लेना, इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको लिखी हुई दिखेंगी, ये आपके बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो इसको एक बार पढ़ लेना फॉर्म फिल करने से पहले। और बाकी यार जब आप फॉर्म फिल कर रहे होंगे तो उस समय उससे पहले आप अपने डॉक्यूमेंट्स तैयार रख लेना। डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेंगे, तो सबसे पहला आपका एक फोटोग्राफ लगेगा, एक सिग्नेचर लगेगा, आपकी क्लास टेंथ की मार्कशीट लगेगी, आपका जो रेलिवेंट आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसका आपको कोई प्रूफ देना होगा। मान लीजिए आप ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो ट्वेल्थ की मार्कशीट लगेगी। इसके अलावा कोई अगर आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो आप वो अपलोड कर सकते हैं। अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उसका सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा। अगर आप बी पी एल यानी कि बिलो पॉवर्टी लाइन से बिलोंग करते हैं तो आपको B P L certificate upload करना होगा। इसके अलावा पेमेंट करने के लिए आपका credit card, debit card, net banking, U P I, इनमें से कुछ आपके पास होना ज़रूरी है ताकि आप पेमेंट कर सकें। तो ये चीज़ें आप तैयार रख लेना, उसके बाद आप फॉर्म फिल करने के लिए तैयार हैं। तो फॉर्म कैसे फिल करना है, आप पेज को थोड़ा ऊपर करिए और यहाँ पे सबसे पहले आपको लिखा हुआ दिखेगा click here for new registration, इस पर आप क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपसे पूछा गया है यूज़र नेम। आपको यहाँ पे अपना एक यूज़र नेम क्रिएट कर लेना है। कुछ भी नाम आप रख सकते हैं, वो आपको स्मॉल लेटर में रखना होगा। फिर नीचे आपको अपना फुल नेम बताना है जो आपके डॉक्यूमेंट्स में लिखा हुआ आता है। फिर ईमेल आईडी बताएंगे, ईमेल आईडी को री एंटर करेंगे। यहाँ पे एक पासवर्ड आपको क्रिएट करना है। पासवर्ड मिनिमम सिक्स कैरेक्टर का होना चाहिए और आपको एक अच्छा पासवर्ड बनाना है जो आपको याद रहे, उसको कहीं लिख के रख लेना। उसके बाद पासवर्ड को री एंटर करना है, फिर मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर दोबारा यहाँ पे दो दो बार मांगा गया है। उसके बाद फिर आपका यहाँ पे जो कैप्चा आपको लिखा हुआ दिख रहा है, ये कैप्चा यहाँ पे फिल करेंगे और नीचे लिखा रजिस्टर, इस पर आप क्लिक कर देंगे। इतना करने के बाद आप वापस इसी पेज पे आ जाएंगे और यहाँ पे आने के बाद आपका जो अकाउंट है वो क्रिएट हो चुका है सक्सेसफुली। अब आपको लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए यहाँ पे देखिए आपको लिखा हुआ दिख रहा है रजिस्टर्ड यूजर लॉगिन, इस पर आप यहाँ पे जाएंगे। सबसे पहले आपको अपना यूजर नेम डालना है जो आपने अभी पहले डाल बनाया होगा। नीचे पासवर्ड डालना है, उसके बाद नीचे यहाँ पे जो कैप्चा आपको दिख रहा है ये यहाँ पे डालेंगे और नीचे लिखा है लॉगिन, इस पर आप क्लिक करके लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना, जो आपने यूज़र नेम बनाया हुआ है, जो पासवर्ड बना के रखा है, इसको कहीं नोट डाउन कर लीजिए क्योंकि इसकी बात आपको बाद में भी ज़रूरत पड़ेगी। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए दिख रहे होंगे, इसे आप एक बार चाहें तो पढ़ सकते हैं, पर मैंने आपको एक बार बता दिया है। अभी मैंने आपको बताया था कि कॉमन प्रोस्पेक्टस पढ़ लेना और डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेंगे, वही चीज़ यहाँ पे बताई गई हैं। तो आप चाहो तो एक बार इसको पढ़ सकते हो। पढ़ने के बाद पेज को नीचे करना और यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिखेगा I have read the important information, यहाँ पे बॉक्स दिखेगा, इस पर टिक कर देना और फिर यहाँ पे लिखा है सबमिट, इस पर आप क्लिक कर देना। इतना करने के बाद यहाँ पे जो हमारा application form है वो आ गया है। अब हमें यहाँ पे फॉर्म फिल करना है। तो सबसे पहले हमारे यहाँ पे डालना है अपनी पर्सनल डिटेल। तो यहाँ पे नाम आपको पहले से शो हो रहा होगा, यहाँ डालेंगे मदर्स नेम, फिर गार्जियन रिलेशन, आप यहाँ पे अपना गार्जियन किसको बताना चाहते हैं, फादर को या मदर को, जिसको आप बताना चाहें आप उसका यहाँ पे फादर मान लीजिए मैं सेलेक्ट करता हूँ तो उनका यहाँ पे आपको आगे नाम बता देना है। फिर यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करना है। नीचे पूछा गया है जेंडर, आप मेल हैं फीमेल हैं, आप वो बता सकते हैं। सिटीजनशिप यहाँ पे इंडिया ऑलरेडी आ रही है। इसके बाद फिर टेरिटरी या एरिया आपका क्या लगता है, अर्बन, रूरल या ट्राइबल, आप जहाँ रहते हैं उसके हिसाब से आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। माइनॉरिटी से आप बिलोंग करते हैं नहीं, आपको यहाँ पे ये बताना है। इसके बाद नीचे आपसे पूछा गया है आपका रिलीजन क्या है, तो यहाँ पे रिलीजन आपका जो भी आप वो सिलेक्ट कर लेंगे। मैरिटल स्टेटस, आपकी शादी हुई है नहीं, अगर आपकी सिंगल है मैरिड, आप यहाँ पे वो बता देंगे। सोशल स्टेटस आपका क्या है, आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। अगर यहाँ पे कुछ है तो आप बता सकते हैं, अगर नहीं है तो यहाँ पे not applicable पे आप क्लिक कर दीजिए। फिर आगे आपसे पूछा गया आपका आधार नंबर, आधार नंबर आप चाहे बताएं या चाहें तो छोड़ सकते हैं, ये ज़रूरी नहीं है। फिर नीचे पूछा गया है अल्टरनेट मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, अगर आप चाहें तो बता सकते हैं, अदरवाइज़ आप ना बताएं। फिर नीचे आपसे पूछा गया है अदर डिटेल्स, इसमें क्या आप पी डब्ल्यू डी कैटेगरी से आते हैं, अगर आते हैं तो यस, वरना आप यहाँ पे नो कर दीजिए। एम्प्लॉयमेंट स्टेटस आपका जो भी है यहाँ से देख के, अगर कुछ नहीं है तो अनएम्प्लॉयड पे क्लिक कर दीजिए, या अगर आप इनमें से किसी कैटेगरी में आते हैं तो आप वहाँ पे टिक कर सकते हैं। और ये इस तरह से सब कुछ फिल करने के बाद नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आपको दिखेगा सबमिट, इस पर आप क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे हमारी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो फिल हो चुकी है। फिल करने के बाद यहाँ पे आपको दिखेगी कि आपने क्या क्या फिल किया है। आप पेज को नीचे करिए और यहाँ पे सब कुछ चेक कर लीजिए। अगर आपको लगता है यहाँ पे कोई गलती है तो यहाँ पे आपको नीचे एडिट का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करके आप इसे एडिट कर सकते हैं। पर अगर आपको लगता है सब कुछ ठीक है तो यहाँ पे नेक्स्ट आपको लिखा हुआ दिख रहा होगा, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। इतना करने के बाद यहाँ पे जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो फिल हो चुकी है। अब बारी है प्रोग्राम बताने की, आप किस प्रोग्राम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो सबसे ऊपर आपसे पूछा गया है प्रोग्राम टाइप, आप किसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, बैचलर के लिए, सर्टिफिकेट कोर्सेज के लिए, डिप्लोमा के लिए, मास्टर के लिए, किसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो मान लीजिए मुझे अप्लाई करना है बैचलर के लिए, तो मैं यहाँ पे बैचलर पे क्लिक कर दूंगा। इसी तरह से आपको जिसके लिए अप्लाई करना है आप उस पर क्लिक कर दीजिए। सभी का जो फॉर्म फिल करने का तरीका है वो सेम रहेगा।
फिर नीचे यहाँ पे लिखा है मोड ऑफ स्टडी, यहाँ पे आपको जो लिखा हुआ दिख रहा है यहाँ पे ओ डी एल, इस पर आप टिक कर दीजिए। उसके बाद नीचे आपसे पूछा गया है प्रोग्राम का नाम, किसके लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सारे कोर्सेज के नाम यहाँ पे लिखे हुए आ जाएंगे। आपको जिसके लिए अप्लाई करना है उसको आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नीचे पूछा गया है आपका रीजन कोड फॉर एडमिशन, आप किस रीजन से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, आपके सामने लिस्ट आ जाएगी सारे रीजन्स की। इसमें से आपके घर के पास जो पड़ता है आप उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद नीचे पूछा गया है प्रोग्राम स्टडी सेंटर कोड, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, इनमें से आपके नियरेस्ट जो भी कॉलेज पड़ता है आप उस पर यहाँ पे टिक कर देंगे। और फिर नीचे पूछा गया है मीडियम, आपका मीडियम क्या रहेगा, इंग्लिश या हिंदी, जो भी है आप वहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। फिर नीचे पूछा गया है कि क्या आप ignou के पहले स्टूडेंट रह चुके हैं या कोई और कोर्स आप कर रहे हैं, अगर हाँ तो यस कर दीजिए, अदरवाइज आप इसको नो कर दीजिए। फिर नीचे आप लिखा है सबमिट, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। इतना करने के बाद यहाँ पे आपकी जो डिटेल है वो लिखी हुई आ चुकी है, इसको एक बार चेक कर लेना। अगर लगता है यहाँ पे कोई गलती है तो आप एडिट कर सकते हैं, अगर आपको लगता है सब कुछ ठीक है तो यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे बारी आई है क्वालिफिकेशन बताने की। तो क्वालिफिकेशन में मैं यहाँ पे बैचलर के लिए अप्लाई कर रहा हूँ, तो मुझे अपनी जो ट्वेल्थ लेवल की डिटेल्स हैं वो बतानी होंगी। अगर आप यहाँ पे मास्टर के लिए अप्लाई करेंगे तो आपको अपने ग्रेजुएशन लेवल की डिटेल बतानी होगी, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि मेरे से मेरे केस में यहाँ पे टेन प्लस टू का पूछा गया है, तो मैं इस पर टिक कर दूंगा। अब टेन प्लस टू में कौन से सब्जेक्ट हमने पढ़े हुए हैं वो आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना, जो भी आपने पढ़ा हुआ हो। फिर नीचे यहाँ पे पूछा गया है ईयर ऑफ पासिंग, किस ईयर में आप पास हुए हैं वो आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। आपका डिवीज़न क्या था, फर्स्ट था, सेकंड था, क्या था, आप वो बता सकते हैं। उसके बाद आपके आ, कितने परसेंट मार्क्स यहाँ पे आपके आए हैं वो आपको यहाँ पे चूज़ करना होगा। फिर नीचे पूछ आपका पूछा गया है बोर्ड का कोड, आप किस बोर्ड से बिलोंग करते हैं, तो आप जिस बोर्ड से बिलोंग करते हैं आपको यहाँ पे चूज़ करना है। अगर आपके बोर्ड का नाम इसमें नहीं दिया गया है तो इसको सबसे नीचे करिए, सबसे नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आपको दिखेगा not listed in this list, इस पर टिक करेंगे और नीचे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन और दिखेगा, यहाँ पे आप खुद से अपने बोर्ड का नाम डाल सकते हैं। जैसे मेरे केस में सी बी एस ई है तो सी बी एस ई इस लिस्ट में दिया गया है, इसलिए मैं आप यहीं से सिलेक्ट कर लूँगा। बट अगर आपके बोर्ड का नाम यहाँ पे नहीं दिया गया है तो आप उसको यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पे पूछा गया है आपके बोर्ड का रोल नंबर, आप यहाँ पे वो बता देंगे। और उसके बाद नीचे यहाँ पे लिखा है सबमिट, इस पर आप क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे न्यू पेज आ गया है। अगर फिर से आपको लगता है यहाँ पे कोई गलती है तो आप एडिट कर सकते हैं। अगर सब कुछ ठीक है तो यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पे बारी आई है कोर्स बताने की। तो यहाँ पे कोर्स में सबसे पहले आपसे पूछा गया है कि क्या आप अपनी जो बुक्स हैं वो लेना चाहेंगे स्टडी मटेरियल या नहीं। अगर आप यहाँ पे डिजिटल फॉर्म में मंगाएंगे तो आपको फिफ्टीन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा, और, और अगर आप प्रिंटेड मंगाएंगे तो डिस्काउंट नहीं मिलेगा। बट यहाँ पे मैं प्रिंटेड ही मंगाऊंगा। फिर नीचे यहाँ पे हमारे कोर्सेज का नाम बताया गया है कि इसमें क्या क्या पढ़ाया जाएगा, सब कुछ यहाँ पे बताया गया है। और यहाँ पे नीचे कुछ कोर्सेज ऐसे भी होते हैं जिनमें आपको कुछ सब्जेक्ट खुद से सिलेक्ट करना पड़ता है।
हो सकता है आपके में सेलेक्ट करना पड़े या किसी में नहीं भी करना होता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। जैसे मेरे केस में यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है और सेमेस्टर टू में यहाँ पे पूछा गया है please select core course for second semester, तो यहाँ पे सेलेक्ट करना है, इनमें दो में से कोई एक आप सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है सेलेक्ट करके फिर नीचे यहाँ पे लिखा है सबमिट, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। और किसी किसी में यहाँ पे सेलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं आता तो आप डायरेक्टली यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। अब सबमिट करने के बाद फिर से ये हमें यहाँ पे शो किया जाएगा डिटेल हमारी। अगर यहाँ पे सब कुछ ठीक है तो आप यहाँ पे नेक्स्ट कर दीजिए, अगर आपको कुछ चेंज करना है तो आप एडिट कर सकते हैं। अब इसके बाद बारी आती है एड्रेस बताने की। यहाँ पे आपको अपना एड्रेस बताना है, address line one, line two, आपकी सिटी क्या है, स्टेट आपका कौन सा है, डिस्ट्रिक्ट आपका कौन सा है, पिन कोड क्या है, ये सब कुछ यहाँ पे आप बताएंगे। और नीचे लिखा है सबमिट, इस पर आप क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पे फिर से डिटेल आपको शो होंगी, एक बार चेक कर लीजिए, अगर ठीक है तो नेक्स्ट कर दीजिए, अगर लगता है कोई गलती है तो आप एडिट कर सकते हैं। और ये करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अब बारी आती है यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे। तो डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पे आपको फोटो अपलोड करनी है, सिग्नेचर अपलोड करना है, टेंथ की मार्कशीट अपलोड करनी है, यहाँ पे ट्वेल्थ की मार्कशीट मेरे केस में मांगी गई है। फिर नीचे यहाँ पे अदर्स का ऑप्शन है, अदर्स में आपका कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है आप वो बता सकते हैं। अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप वो सर्टिफिकेट दे सकते हैं। जो भी सर्टिफिकेट आपके पास है जो आप देना चाहते हैं वो आप यहाँ पे अदर्स में अपलोड कर सकते हैं। और सारे चीज़ें यहाँ पे सिलेक्ट अपलोड करना कैसे है, तो अपलोड करने के लिए यहाँ पे आपको जो आगे लिखा हुआ दिख रहा है सिलेक्ट फाइल, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये आप अपनी गैलरी में पहुँच जाएंगे। गैलरी से अपनी फ़ोटो यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे और वो आपकी अपलोड हो जाएगी। और सब कुछ अपलोड करने के बाद यहाँ पे पेज नीचे करके यहाँ पे नेक्स्ट आपको लिखा हुआ दिखेगा, इस पर क्लिक कर देंगे। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद यहाँ पे अब नेक्स्ट स्टेप आता है, यहाँ पे आपको प्रीव्यू दिखाया जाएगा। जो डिटेल आपने फिल करी है सब कुछ यहाँ पे आपको दिखाई जाएंगी। अगर अब भी आपको लगता है कि यहाँ पे कुछ गलती है, कुछ आपको एडिट करना है, तो यहाँ पे देखिए ऊपर लिखा है मॉडिफाई this section, इस पर क्लिक करके आप उसे एडिट कर सकते हैं। हर हर एक सेक्शन के आगे यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिखेगा मॉडिफाई this section, आप उस पर क्लिक करके उसको मॉडिफाई कर सकते हैं। पर अगर आपको लगता है सब कुछ ठीक है तो आप सबसे नीचे यहाँ पे आ जाएंगे और यहाँ पे लिखा हुआ आपको दिखेगा I agree, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपकी फ़ीस आपकी कितनी है वो भी यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है। और उसके बाद यहाँ पे लिखा है accept and proceed for payment, इस पर आप क्लिक करेंगे और पेमेंट वाले ऑप्शन पे आ जाएंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जब आप इस पर क्लिक कर देंगे उसके बाद ये डिटेल आपकी एडिट नहीं होगी। तो उससे पहले पहले एक बार अच्छे से चेक कर लीजिए। अगर आपको लगता है सब कुछ ठीक है तभी आप यहाँ पे आगे बढ़ें, अदरवाइज ना बढ़ें। उससे पहले एक बार सब कुछ चेक कर लीजिए। और चेक करने के बाद अगर आपको लगता है सब कुछ सब कुछ ठीक है तो आप उस पर क्लिक करके अपना फॉर्म आगे फिल कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपना application form कंप्लीटली फिल कर सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में।